कोई भी ऐसा किस्सा कहानी हमें बताइए जो Chaudhary Charan Singh जी से रिलेटेड हो।
देखिए, किसान मसीहा Chaudhary Charan Singh जी जातिवाद के घोर विरोधी थे। प्रदेश के मुख्यमंत्री जब वो थे उन्नीस सौ सड़सठ में, तो एक ऑर्डिनेंस जारी किया था कि जिन कॉलेजों का नाम जाति के नाम पर है उसे तुरंत बदल दिया जाए, जाति सूचक शब्द हटा दिया जाए, अन्यथा उनका अनुदान रोक दिया जाएगा। तो पूरे प्रदेश में सारे कॉलेजों का नाम जाति सूचक शब्द से हटा करके किसी नाम के साथ जोड़ा गया। जैसे लखनऊ में ही कानकुब्ज इंटर कॉलेज है, इसका जयनारायण इंटर कॉलेज किया गया। जो कानकुब्ज वोकेशनल कॉलेज है उसको बप्पा श्रीनारायण वोकेशनल कॉलेज किया गया। कुर्मी छत्री कॉलेज है उसका नाम रामाधीन सिंह कॉलेज किया गया। तो इस तरह से सब अगर जाति से नाम रहेगा तो अनुदान नहीं दिया जाएगा।
मतलब कई कॉलेजों का नाम चेंज कर दिया। और आजकल आप देखते होंगे गाड़ी के ऊपर लिखा रहता है जाट, खान।
जी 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 सब अब जात जातिवाद तो उभार दिया भारतीय जनता पार्टी ने, जाति जातिवाद उभार दिया जो है बहुजन समाज पार्टी ने।
हम्म हम्म
बहुजन समाज पार्टी में काशीराम जी ने क्या कहा था कि तिलक तराजू और तलवार, तो जातिवाद तो उन्होंने ही पैदा किया था। ब्राह्मण ठाकुर बनिया छोड़ बाकी सब डी एस फोर, ये काशीराम जी ने नारे दिए थे। तो जातिवाद भारतीय जनता पार्टी, जातिवाद जो है बहुजन समाज पार्टी ने ला करके उत्तर प्रदेश की राजनीति को चौपट कर दिया। इसी तरह से Chaudhary Charan Singh जी निर्णय लेने में बहुत सख्त थे और उन्हें
माननीय Chaudhary Charan Singh जी को मतलब लखनऊ हो या उत्तर प्रदेश हो, यही नहीं आ, ऐसा माना जाता है, मतलब हमने जहाँ तक उनको पढ़ा है जाना है, चाहे हरियाणा हो बिहार हो, तमाम जगहों पर उनके मतलब शिष्य हैं।
जी
लालू यादव जी भी वहीं से।
वो भारतीय राजनीति में आदर्श पुरुष कहे जाएंगे। आज प्रधानमंत्री हो या मुख्यमंत्री हो या विधायक हो, जनता नाराज होकर के उनसे इस्तीफा मांगती है कि नैतिकता के आधार पर इस्तीफा दे दीजिए।
हम्म
वो बेशर्मी से कुर्सी से चिपके रहते हैं।
हम्म
और Chaudhary Charan Singh जी इस नेचर के आदमी थे, ये स्वभाव था। कानपुर में मुख्यमंत्री रहते हुए, चूँकि मुख्यमंत्री जो है, जो सरकार थी उस समय संवित सरकार थी, संयुक्त विधायक दल कई पार्टियों की मिलकर के सरकार बनी थी, जिसको मुख्यमंत्री बनाया था Chaudhary Charan Singh जी को। तो यहाँ हाउस चल रहा था, हाउस में एक जो है मतदान किया गया जिसके आधार पर सरकार गिर गई थी। और Chaudhary Charan Singh जी कानपुर में थे, किसी कार्यक्रम के उद्घाटन में गए थे। जैसे इनको वहाँ सूचना मिली तो उन्होंने तुरंत वहीं से सरकारी गाड़ी छोड़ दी और कह दिया, भैया मैं मुख्यमंत्री नहीं रहा, ड्राइवर साहब अब आप जो है लखनऊ जाइए।
अच्छा।
और ख़ुद वहाँ से टैक्सी कर करके लखनऊ आए थे।
अच्छा अच्छा।
इस नेचर के आदमी थे।
और उनकी राजनीति, उनके निर्णय मील का पत्थर साबित हुए हैं। जैसे पटवारी था पहले, आज जो लेखपाल कहलाता है, ये पहले पटवारी था अंग्रेजों के टाइम में।
उनके उनके पोते कौन हुए? जैन जयंत चौधरी जी।
जयंत चौधरी जी जी जी
तो क्या उनमें ऐसा गुण है?
निश्चित रूप से वही नेचर बना हुआ है।
वो भी सांसद हैं शायद,
उस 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 सांसद रह चुके हैं मथुरा से, इस समय नहीं है, इस समय तो राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं, लेकिन पूरी जनता, पूरा किसान उनमें Chaudhary Charan Singh जी की छाया देख रहा है, Chaudhary Charan Singh जी का प्रारूप देख रहा है, निर्णय लेने की वही शक्ति देख रहा है।
सांसद हैं।
और निश्चित रूप से आशा की किरण किसानों के मन में जगी हुई है। अभी जो किसानों का आंदोलन चल रहा है सात महीने से, तो भारतीय जनता पार्टी ने उस आंदोलन को कुचलने की कोशिश की और आंदोलन को उजाड़ रहे थे, टेंट उजाड़ दिए गए बॉर्डर पे। तो तुरंत चौ आठ बजे रात में जब टेंट उजाड़े जा रहे थे, बिजली काटी जा रही थी, तो चौधरी अजीत सिंह ने फ़ोन किया था राकेश टिकैत जी को और कहा कि राष्ट्रीय लोकदल और हम तुम्हारे साथ हैं, आंदोलन ख़त्म नहीं होगा।
हम्म।
सारे के सारे लोग फिर इकट्ठे हो गए। दूसरे दिन जयंत चौधरी मैदान में पहुंच गए और किसानों की लड़ाई शुरू हो गई, अभी तक चल रही है।
और अभी तक चल रही है।
और ये तब तक चलेगी जब तक भारतीय जनता पार्टी तीनों बनाए हुए कृषि कानून रद्द नहीं कर देती, तब तक ये किसान आंदोलन खत्म नहीं होगा, ये निर्णायक स्थिति पर जाएगा।
अगर मान लीजिए आपको लगता है कि इस बार आप जो गठबंधन अलायंस में रहेंगे समाजवादी पार्टी के साथ, तो क्या इस बार साइकिल चल पाएगी?
निश्चित रूप से सरकार बनेगी समाजवादी पार्टी और राष्ट्रीय लोकदल की।
ऐसा भी माना जाता है, हम लोग जहाँ तक मतलब आ, आ, लोगों से जानने की कोशिश की है, जाने हैं, तो ऐसा कहा जा रहा है कि अगर योगी जी की सरकार थोड़ी सी कमज़ोर हो सकती है, कुछ सीटें कम आ सकती है, लेकिन सरकार तो यही बनेगी।
भैया ये एक बात बता दो, हजारों करोड़ रुपया गोमती की सफाई के नाम पर हजम कर लिया इन लोगों ने। गोमती कहाँ साफ हुई? गंगा सफाई के नाम पर अरबों रुपया जो है चला गया, गंगा साफ नहीं हुई। ये केवल गाय, गोबर, गोमांस, हिंदू मुस्लिम, शमशान, कब्रिस्तान, इस तरह की राजनीति करते हैं। विकास से इनका कोई लेना देना नहीं है। महंगाई आज कहाँ पर है? डीजल और पेट्रोल किस भाव बिक रहा है? आज कड़ुआ तेल दो सौ रुपये लीटर बिक रहा है। ये कहाँ का न्याय है? जबकि सरसों का उत्पादन भारत में सबसे ज़्यादा हुआ है, लेकिन सरसों जो सत्तर रुपये किलो तेल बिक रहा था वो दो सौ रुपये लीटर आज बिक रहा है। तो ये महंगाई का हाल है, क्योंकि इन्होंने पूंजीपतियों को खुला छोड़ दिया है। ये जनता को लूटो, अरे कोरोना पीरियड है, साल भर से कोरोना में महामारी फैली हुई है, लोग मर रहे हैं, उनको दवाएं आप उपलब्ध नहीं करा सके, उनको ऑक्सीजन उपलब्ध नहीं करा सके।
फिर भी तो लोग से अगर पता करते हैं हम लोग तो लोग कहते हैं इस बात को कि ठीक है महंगाई है, लॉकडाउन लग गया है, लेकिन योगी जी मोदी जी हमें कम से कम राशन तो दे रहे हैं, तो राशन के आधार पर।
बहुत बहुत अच्छे, एक मिनट, जैसे वो योगी जी और मोदी जी किसान सम्मान निधि भी दे रहे हैं, छः हज़ार रुपये साल में देते हैं, हर जो है चार महीने बाद दो हज़ार रुपये अकाउंट में भेज देते हैं। लेकिन किसानों के घर की बिजली चार गुने रेट पे पहुंच गई, किसानों को इस्तेमाल में आने वाली खाद पचास किलो की बोरी पैंतालीस किलो की हो गई, भाव बढ़ गया। किसानों को जो भी पाँच रुपए किलो आलू अगर किसान से ख़रीदा गया है तो आज पचास रुपए किलो किसान को ख़रीदना पड़ रहा है। तो छः हज़ार रुपये साल दे करके अठारह हज़ार रुपये साल वसूल रहे हैं। और ये राशन जो फ्री में दे रहे हैं तो ये कह रहे हैं पेट्रोल डीजल का दाम इसीलिए बढ़ रहा है कि उसको राशन में बांटा जा रहा है। अरे जब हम ही से लेकर के हम ही को देना है तो ऐसी सरकार से क्या फ़ायदा। अपना वेतन नहीं छोड़ दिया। किसी किसी सांसद ने, किसी विधायक ने ये कहा है कि हम जो है वेतन आधा लेंगे? नहीं कहा।
ये पार्टी कार्यालय है, राष्ट्रीय लोकदल का ये पार्टी कार्यालय है और यहाँ पर Chaudhary Charan Singh पूर्व प्रधानमंत्री भारत सरकार, इनकी यहाँ पर प्रतिमा लगी हुई है और इन तमाम चीज़ों के बारे में हम सर से पूछेंगे। सर ये कब लगा ये प्रतिमा?
ये प्रतिमा हमारे विधायक माननीय मुन्ना सिंह चौहान जी यहाँ के सिंचाई मंत्री थे। तो चूँकि Chaudhary Charan Singh जी शुरुआत में जब पहला मंत्रिमंडल गठित हुआ है उसमें सिंचाई मंत्री के रूप में इन्होंने कार्यभार ग्रहण किया था, तो इसलिए हर सिंचाई विभाग के हर जगह पर माननीय Chaudhary Charan Singh जी की मूर्ति की स्थापना की गई माननीय मुन्ना सिंह जी के द्वारा, और इस प्रदेश कार्यालय में भी की गई। और ये हाल पीछे बना हुआ है, इसको जो हमारी जो श्रीमती अनुराधा चौधरी जी थी, ये यहाँ पर पी डब्ल्यू डी मिनिस्टर थी, उनकी देखरेख में जो है ये हाल यहाँ का निर्माण हुआ है और कार्यालय को भव्य रूप दिया गया।
सर आप ये बता, आप कभी इस पार्टी से चुनाव वगैरह लड़े?
जी हाँ,
कहाँ, कौन सी विधानसभा क्षेत्र से?
लखनऊ मध्य विधानसभा क्षेत्र से मैं चुनाव लड़ा हूँ विधायक का, दो बार।
कई बार लड़े? दो बार लड़े।
जी, चूँकि शहरी स्थिति जो है वो भारतीय जनता पार्टी के पक्ष में रहती है।
क्या दोनों बार?
जनसंघ, पहले इसका नाम जनसंघ था, तो जनसंघ और भारतीय जनता पार्टी चूँकि व्यापारियों की सरकार होती है, शहरों में व्यापारी होता है, तो हर शहर में करीब करीब जो है भारतीय जनता पार्टी आगे चलती है। तो जाहिर है कि हमको जीतने का अवसर तो नहीं मिला, लेकिन अपनी बात हम जन जन तक पहुंचा सके कि जो है हम किस तरह से जनता की सेवा करते हैं।